नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार।
मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव के प्रचार का शोर बुधवार शाम छह बजे थम गया। प्रदेश में सत्रह नवंबर को मतदान होना है, तीन दिसंबर को नतीजे आएँगे। बात करें इंदौर की तो यहाँ कुल नौ विधानसभा सीटें हैं, जिसमें कुछ सीटों पर कांटे की टक्कर है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने बिरसा मुंडा की जयंती के मौके पर झारखंड में विकसित भारत के लिए चार अमृत मंत्र दिए हैं। आज प्रधानमंत्री ने खूंटी पहुंचकर बहत्तर सौ करोड़ रुपए की परियोजनाओं का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने अपने संबोधन में कहा कि आज भगवान बिरसा की धरती पर ऋण चुकाने आया हूँ। मक्खन पर लकीर तो सभी कोई खींच सकते हैं, कोई पत्थर पर तो लकीर खींचे। दौरे में उन्होंने आदिवासियों के कल्याण को लक्ष्य बनाने की बात कही। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने बुधवार को राजस्थान के बाड़मेर जिले की बायतू विधानसभा में चुनावी सभा को संबोधित किया। पीएम मोदी ने गहलोत सरकार पर राजस्थान में भ्रष्टाचार और कानून व्यवस्था बिगाड़ने का आरोप लगाते हुए कहा कि लाल डायरी अब बढ़ चढ़कर बोलने लगी है। भ्रष्टाचारियों को सजा दीजिए और कमल का बटन ऐसे दबाइए जैसे उन्हें फांसी दे रहे हों। चुनाव आयोग ने मंगलवार को प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ गलत और अपमानजनक टिप्पणी करने पर प्रियंका गांधी और अरविंद केजरीवाल को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। भाजपा ने प्रियंका पर आरोप लगाया था कि उन्होंने मध्य प्रदेश में पीएम मोदी को लेकर झूठे और असत्यापित बयान दिए। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने आज पीएम किसान सम्मान निधि योजना की पंद्रहवीं किस्त जारी की। झारखंड से देश भर के आठ करोड़ से अधिक किसानों के खातों में दो दो हजार रुपए की किस्त ट्रांसफर की गई। अठारह हजार करोड़ रुपए से ज्यादा की रकम ट्रांसफर हुई। उत्तर प्रदेश के इटावा में बुधवार को नई दिल्ली दरभंगा एक्सप्रेस में आग लग गई। ट्रेन का एस वन कोच पूरी तरह जल गया। चलती ट्रेन में धुआं उठता देख यात्रियों में भगदड़ मच गई। उन्होंने कूदकर अपनी जान बचाई। हादसे में आठ यात्री घायल हुए हैं, जिन्हें एंबुलेंस से जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। छठ पर्व के कारण बोगी में क्षमता से दोगुने यात्री सवार थे। कानपुर दिल्ली रेल मार्ग पर ओवरहेड इलेक्ट्रिक लाइन बंद कर दी गई हैं। सोलह ट्रेनें जहां थी वहीं रोक दी गई हैं। जम्मू कश्मीर के डोडा जिले के अस्सार इलाके में बुधवार को एक बस 300 फीट गहरी खाई में गिर गई। हादसे में सैंतीस लोगों की मौत हो गई, जबकि 19 लोग घायल हैं। इनमें छह की हालत गंभीर है। बस किश्तवाड़ से जम्मू जा रही थी। पुलिस और एसडीआरएफ की टीमों के साथ स्थानीय लोगों ने भी राहत और बचाव का काम किया। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में 12 नवंबर की सुबह चार बजे एक निर्माणाधीन टनल धंस गई थी। पिछले अठासी घंटे से 40 मजदूर अंदर फंसे हुए हैं। एसडीआरएफ, आईटीबीपी, बीआरओ और नेशनल हाईवे की 200 से ज़्यादा लोगों की टीम 24 घंटे से काम कर रही है। दिल्ली में अभी भी हवा की हालत बहुत खराब है। आज बुधवार को लगातार तीसरे दिन दिल्ली का ओवरऑल एयर क्वालिटी इंडेक्स 300 के ऊपर दर्ज किया गया। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।